Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV. TAG TV updates you about corona situation in Canada and around the globe.
सितंबर से एलिमेंट्री क्लासेस के तालिब इल्म फुल टाइम क्लासेस अटेंड करेंगे। ऑन्टेरियो हुकूमत ने स्कूलों को दोबारा खोलने का मंसूबा पेश कर दिया। कोरोना वायरस से एहतियात बरतते हुए कनाडा भर में ईद उल अज़हा मनाई जा रही है। कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने आलम इस्लाम को ईद उल अज़हा की मुबारकबाद पेश करते हुए खुसूसी पैगाम दिया। वज़ीर आज़म Justin Trudeau House of Commons की फाइनेंस कमेटी के सामने पेश। उनका कहना था कि मुझे अपने अहल खाना के निजी कारोबारी मफादात की तफसीलात का इल्म नहीं और ना ही ये मालूम था कि उन्होंने डब्ल्यू ई चैरिटी से कितनी रकम वसूल की। कनाडा भर में कोरोना वायरस के फैलाव में एक बार फिर तेज़ी। मुतासर होने वाले अफराद की तादाद एक लाख पंद्रह हज़ार सात सौ निन्यानवे हो गई। सदारती इंतखाबात मुलतवी करने की तजवीज़। साबिक सदर ओबामा की ट्रंप पर तनकीद। सदर ट्रंप ने कहा था कि डाक के ज़रिए वोटिंग नाकिस और धांधली ज़दा होगी। दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासर अफराद की तादाद एक करोड़ चौहत्तर लाख बयासी हज़ार तक जा पहुँची है, जबकि इस मूजी वायरस से हलाकतें छः लाख सतहत्तर हज़ार हो गईं। सऊदी अरब, खलीजी ममालिक, तुर्की, अमेरिका और यूरोप के कई ममालिक में ईद उल अज़हा मजहबी जोश व खरोश से मनाई जा रही है। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। ऑन्टेरियो के प्रीमियर डग फोर्ड ने कहा है कि जब बात हमारे बच्चों को महफूज रखने की हो तो मैं कोई गैर ज़रूरी ख़तरा मोल नहीं लूँगा। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। ऑन्टेरियो की सूबाई हुकूमत की जानिब से कहा गया कि सितंबर से एलिमेंट्री क्लासेस के तालिब इल्म फुल टाइम क्लासेस अटेंड करेंगे। हाई इनरोलमेंट वाले बोर्ड्स में हाई स्कूल हाइब्रिड मॉडल इस्तेमाल किया जाएगा। सूबाई हुकूमत ने अपने स्कूलों को खोलने के मंसूबे का ऐलान कर दिया, जिसके मुताबिक ऑन्टेरियो में एलिमेंट्री तलबा सितंबर के आखिर में वापस स्कूल आ रहे हैं, जबकि हाई स्कूल के बेशतर तलबा अपना वक्त क्लास रूम और ऑनलाइन तालीम के माबैन तकसीम कर देंगे। ऑन्टेरियो में अवामी तौर पर माली ताउन हासिल करने वाले बीस लाख या इससे ज़्यादा तलबा को एक नई हकीकत के मुताबिक चीज़ों को आरास्ता करने की ज़रूरत होगी। प्रीमियर डग फोर्ड ने कहा कि जब बात हमारे बच्चों को महफूज रखने की हो तो मैं कोई गैर ज़रूरी ख़तरा मोल नहीं लूँगा। दोबारा खुलने वाले स्कूलों को हुकूमती हिदायत पर अमल करना होगा, जिसमें अहल खाना और असातिज़ा के ज़रिए सेल्फ स्क्रीनिंग, हाथों की सफाई, जब मुमकिन हो तो फासला कायम करना, स्कूलों में आने वालों को महदूद करना, दालान और खेल के मैदानों में तलबा की मौजूदगी को महदूद करने के लिए इशारों का इस्तेमाल शामिल है।
कनाडा में शहरियों ने हुकूमती हिदायत की रोशनी में कोरोना से बचाव की एहतियाती तदाबीर पर अमल करते हुए नमाज ईद अदा की और कुर्बानी की। इस मौके पर हाथ मिलाने और गले मिलने से परहेज़ किया गया। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कोरोना वायरस से एहतियात बरतते हुए कनाडा भर में ईद उल अज़हा मनाई जा रही है। ताहम इस साल मसाजिद में शुरका की तादाद भी कम देखी गई, जबकि कई शहरों में कोरोना वायरस का फैलाव रोकने के लिए बड़े इज्तिमाआत पर पाबंदी आयद की गई। शहरियों ने हुकूमती हिदायत की रोशनी में कोरोना से बचाव की एहतियाती तदाबीर पर अमल करते हुए नमाज ईद अदा की और कुर्बानी की। इस मौके पर हाथ मिलाने और गले मिलने से परहेज़ किया गया। Canadian वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने आलम इस्लाम को ईद उल अज़हा की मुबारकबाद पेश करते हुए खुसूसी पैगाम दिया। समाजी राब्ते की साइट Twitter के ज़रिए अपने पैगाम में जस्टिन ट्रूडो ने कहा कि ईद का वक्त कुर्बानी का सबक और ज़रूरतमंद से ईसार मोहब्बत का इजहार करता है। Canadian वज़ीर आज़म ने कोरोना वायरस की वबाई सूरत हाल के दौरान मुसलमानों की कनाडा के लिए खिदमात को सराहा। इस मौके पर माजिद खान का कहना था कि इस बार ईद गुज़िश्ता ईदों से मुख्तलिफ थी।
This Eid was a little bit different in terms of the interaction with the people, especially in Salah, because we were limited by seating and meeting with the people with the differences. That's Alhamdulillah. Uh, I'm happy that uh, in Canada, uh, all mosque members were able to manage everything properly and in an appropriate manner, followed by the SOPs. Alhamdulillah, we celebrated Eid uh, and we just offer our prayer. Alhamdulillah. Eid Mubarak. Eid Mubarak.
Areej Sattar का कहना था कि ईद की नमाज की अदायगी के लिए मस्जिद इंतज़ामिया की जानिब से खुसूसी हिदायत जारी की गई थी, जबकि कोरोना से बचाव के हिफाजती उसूलों को अपनाया गया था।
This Eid was different from others. We were standing six feet apart uh, from everyone else instead of standing close by. And um, the people, we, we were supposed to wear masks and sanitize ourselves before going in and see if we have any symptoms before going in and telling them. Yeah, and overall it was a good Eid.
वज़ीर आज़म का कमेटी अरकान को इस फैसले में अपनी शमूलियत से मुतालिक वजाहत देते हुए कहना था कि इनके अहल खाना के डब्ल्यू ई चैरिटी के साथ ताल्लुकात थे, ताहम इसके बावजूद मेरा नहीं ख्याल कि मफाद आमा के तनाज़े के ज़मरे में आता है। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं। वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो डब्ल्यू ई चैरिटी के मुतनाज़ कॉन्ट्रैक्ट की तहकीकात करने वाली हाउस ऑफ कॉमन्स की फाइनेंस कमेटी के सामने पेश हो गए। वज़ीर आज़म का कमेटी अरकान को इस फैसले में अपनी शमूलियत से मुतालिक वजाहत देते हुए कहना था कि इनके अहल खाना के डब्ल्यू ई चैरिटी के साथ ताल्लुकात थे, ताहम इसके बावजूद मेरा नहीं ख्याल के मफाद आमा के तनाज़े के ज़ुमरे में आता है, ताहम मैंने इस कॉन्ट्रैक्ट की मुशावरत में शमूलियत पर माजरत की। उन्होंने कहा कि जब हमारी हुकूमत ग्रांट प्रोग्राम पर काम कर रही थी, इस वक्त कोरोना की वबा तेज़ी से फैल रही थी और हमारी हुकूमत इस प्रोग्राम को जल्द अज जल्द शुरू करना चाहती थी। इस जल्दी के बायस मैं अपने आप को इस फैसले में शमूलियत से दूर करने में नाकाम रहा। उन्होंने मज़ीद कहा कि मैं अपने अहल खाना के डब्ल्यू ई चैरिटी के साथ ताल्लुकात के पेश नज़र इस प्रोग्राम की मंजूरी के अमल को सुस्त किया और 8 मई को काबीना इजलास में मामला दोबारा पब्लिक सर्विस को भेजा ताकि वो दोबारा जायज़ा लें और किसी भी मुतनाज़ा चीज़ से मुताल्लिक आगाह करें। 21 मई को पब्लिक सर्वेंट्स ने हमें बताया कि हमने अपना काम मुकम्मल कर लिया है और वो डब्ल्यू ई चैरिटी को ये कॉन्ट्रैक्ट देने के मामले पर पुरएतमाद हैं। वज़ीर आज़म ने वजाहत करते हुए कहा कि मेरा मामला कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट का नहीं था। मैंने इसलिए माजरत की क्योंकि मेरे अहल खाना की डब्ल्यू ई चैरिटी के साथ ताल्लुकात की वजह से जो राय कायम हुई, इसको मद्देनज़र रखते हुए मुझे इस मामले से ख़ुद को अलग करना चाहिए था, जो नहीं कर सका, क्योंकि मैं जानता था कि मुझसे मेरे अहल खाना के इस तंजीम के साथ ताल्लुकात के बारे में सवालात पूछे जाएंगे। लेकिन एक बात बिल्कुल वाज़ेह कर देना चाहता हूँ कि ये प्रोग्राम किसी भी तरह से मेरी वालदा और मेरे भाई को फ़ायदा देने के लिए नहीं था, बल्कि ये प्रोग्राम तलबा के लिए था ताकि वो मुल्क भर में अपनी कम्युनिटीज़ में रज़ाकार तौर पर काम कर सकें। ये प्रोग्राम मेरे लिए बहुत मायने रखता है क्योंकि ये नौजवानों से मुताल्लिक था, लेकिन इसके बावजूद मैंने अपने अहल खाना की डब्ल्यू ई चैरिटी से ताल्लुकात के पेश नज़र ये मामला दोबारा सरकारी हुकाम को भेजा। इसके बायस प्रोग्राम में ताख़ीर भी हुई। उन्होंने मज़ीद कहा कि मुझे अपने अहल खाना के निजी कारोबारी मफादात की तफसीलात का इल्म नहीं और ना ही ये मालूम था कि उन्होंने डब्ल्यू ई चैरिटी से कितनी रकम वसूल की। वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने बताया कि मेरी अहलिया सोफ़ी मेंटल हेल्थ एडवोकेट के तौर पर रज़ाकाराना तौर पर खिदमात सर अंजाम देती हैं और अपने रज़ाकाराना काम के लिए उन्होंने डब्ल्यू ई चैरिटी से जो अखराजात वसूल किए, इन्हें एथिक्स कमिश्नर की जानिब से क्लियर किया गया। मेरी अहलिया एक नेक मकसद के लिए बिला मुआवजा काम कर रही थी क्योंकि वो ज़हनी सेहत के मसाइल और नौजवानों की खुद मुख्तारी के लिए बोलने पर यकीन रखती हैं। उन्होंने कहा कि मेरी इस मामले से ख़ुद को दूर न करने की सिर्फ ये वजह नहीं, बल्कि मैं नौजवानों से मुतालिक अमूर में अपने पूरे करियर में बहुत गहराई में शामिल रहा हूँ और मैंने यूथ सर्विस से गहरे ताल्लुक़ के बायस अपने आप को इस मामले से दूर नहीं रख सका। कनाडा भर में कोरोना वायरस के बायस हलाक होने वाले अफराद की तादाद आठ हज़ार नौ सौ उनतीस तक जा पहुँची है। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं। कनाडा भर में कोरोना वायरस के फैलाव में एक बार फिर तेज़ी देखने में आ रही है। आखिरी इत्तलात के मुताबिक कनाडा में कोरोना वायरस से मुतासर होने वाले अफराद की तादाद एक लाख पंद्रह हज़ार सात सौ निन्यानवे हो गई है। मुल्क भर में कोरोना वायरस के बायस हलाक होने वाले अफराद की तादाद आठ हज़ार नौ सौ उनतीस तक जा पहुंची है। क्यूबेक सूबा कोरोना वायरस से सबसे ज़्यादा मुतासर हुआ है। सूबे भर में कोरोना वायरस के मजमूई केसेस की तादाद उनसठ हज़ार एक सौ इक्यानवे हो गई है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस के बायस हलाकतों की तादाद पाँच हज़ार छः सौ तिहत्तर तक पहुँच चुकी है।
An unprecedented global crisis being shaped by each of you. Today, we're facing a new historic and once again,
ऑन्टेरियो में कोरोना वायरस से उनतालीस हज़ार पिछहत्तर अफराद मुतासर हुए हैं, जबकि हलाक होने वाले अफराद की तादाद दो हज़ार सात सौ बहत्तर है। अल्बर्टा में कोरोना वायरस के फैलाव में इजाफा देखने में आ रहा है, जिस पर हुक्काम ने तशवीश का इजहार किया है, जबकि इस सिलसिले में हुकूमत की जानिब से अहम इकदामात किए जा रहे हैं। सूबे भर में दस हज़ार सात सौ सोलह अफराद कोरोना वायरस से मुतासर हुए हैं, जबकि एक सौ पचानवे अफराद हलाक हो चुके हैं। ब्रिटिश कोलंबिया में तीन हज़ार पाँच सौ इक्यानवे अफराद कोरोना वायरस की तस्दीक हुई है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस से हलाक होने वालों की तादाद एक सौ चौरानवे है।
New biorepository uh, that's going to store samples and uh, sort of.
साबिक सदर ओबामा ने अमरीकी सदर ट्रंप की जानिब से डाक के ज़रिए वोटिंग को नाकिस और धांधली ज़दा करार देने पर कहा कि अवाम को डाक के ज़रिए वोट डालने का हक हासिल है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। साबिक सदर ओबामा ने अमरीकी सदर ट्रंप पर तनकीद करते हुए कहा कि अमरीकी डाक के निज़ाम पर बेबुनियाद इल्ज़ामात किसी तौर कबूल नहीं। डाक के ज़रिए वोटिंग अवाम का हक है। साबिक सदर ओबामा ने अमरीकी सदर ट्रंप की जानिब से डाक के ज़रिए वोटिंग को नाकिस और धांधली ज़दा करार देने पर कहा कि अवाम को डाक के ज़रिए वोट डालने का हक हासिल है। अमरीकी डाक के निज़ाम पर बेबुनियाद इल्ज़ामात किसी तौर कबूल नहीं। याद रहे, अमरीका के मौजूदा सदर ट्रंप सदारती इंतखाबात मुलतवी करने की तजवीज़ पर कायम हैं। उन्होंने डाक के ज़रिए वोटिंग को नाकिस करार देते हुए धांधली का खदशा जाहिर किया है। सदर ट्रंप ने कहा था कि डाक के जरिए वोटिंग नाकिस और धांधली ज़दा होगी। मुनासिब अंदाज में दुरुस्त वोटिंग तक इंतखाबात को मुलतवी किया जाए। डोनाल्ड ट्रंप का कहना था कि डेमोक्रेट्स वोटिंग में गैर मुल्की असर रसूख की बात करते हैं। इन्हें मालूम होना चाहिए कि डाक के जरिए वोटिंग गैर ममालिक की जानिब से इंतखाबात पर असरअंदाज होने का आसान रास्ता है। ख्याल रहे, अमेरिका में सदारती इंतखाबात रवां साल नवंबर में मुनक्किद होने हैं। कोरोना के बायस अमरीकियों की बड़ी तादाद डाक के जरिए वोट डालेगी। अमरीकी मीडिया के मुताबिक अमरीकी आइन के तहत ट्रंप को इंतखाबात मुलतवी करने का इख्तियार नहीं। इंतखाबात मुलतवी करने का इख्तियार सिर्फ कांग्रेस के पास है। ब्राज़ील की खातून अव्वल मिशेल बोल्सनारो भी कोरोना वायरस का शिकार हो गई हैं। अड़तीस साल खातून अव्वल कोविड नाइन्टीन की तशखीस के बाद आइसोलेशन में चली गई हैं। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कोरोना वायरस की मूजी वबा ने दुनिया भर में मुसलसल अपने खूनख्वार पंजे गाड़ रखे हैं, जिसके ना सिर्फ मरीज़ों में बल्कि इससे अमवात में भी हर रोज़ इजाफा हो रहा है। दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासर अफराद की तादाद एक करोड़ चौहत्तर लाख बयासी हज़ार तक जा पहुँची है, जबकि इस मूजी वायरस से हलाकतें छः लाख सतहत्तर हज़ार हो गई हैं। अमरीका ताहाल कोरोना वायरस से सबसे ज़्यादा मुतासर मुल्क है, जहां ना सिर्फ कोरोना मरीज़ बल्कि इससे हलाकतें भी अब तक दुनिया के तमाम ममालिक में सबसे ज़्यादा हैं। अमरीका में कोरोना वायरस से अब तक एक लाख पचपन हज़ार तीन सौ अफराद मौत के मुंह में जा पहुँचे हैं, जबकि इससे बीमार होने वाले अफराद की तादाद छियालीस लाख बत्तीस हज़ार हो चुकी है। ब्राज़ील की खातून अव्वल मिशेल बोल्सोनारो भी कोरोना वायरस का शिकार हो गई हैं। अड़तीस साल खातून अव्वल कोविड नाइन्टीन की तशखीस के बाद आइसोलेशन में चली गई हैं। कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद के हवाले से ममालिक की फहरिस्त में ब्राज़ील दूसरे नंबर पर है, जहां ये वायरस इक्यानवे हज़ार तीन सौ सतहत्तर ज़िंदगियां निगल चुका है, जबकि कोरोना मरीजों की तादाद छब्बीस लाख तेरह हज़ार आठ सौ तक जा पहुंची है। भारत कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद में तेज़ी से इजाफे के साथ इस फहरिस्त में तीसरे नंबर पर पहुंच गया है, जहां कोरोना से बत्तीस हज़ार आठ सौ सात हलाकतें हो चुकी हैं, जबकि इससे मुतासरा मरीजों की तादाद सोलह लाख तैंतालीस हज़ार चार सौ सोलह हो गई है। कोरोना वायरस से रूस में कुल अमवात तेरह हज़ार आठ सौ दो हो गई हैं, जबकि इसके मरीजों की तादाद आठ लाख चौंतीस हज़ार पाँच सौ हो चुकी है।
साउथ अफ्रीका में कोरोना वायरस की वबा से मजमूई अमवात सात हज़ार आठ सौ बारह हो चुकी है, जहां इस वायरस से अब तक कुल केसेस चार लाख बयासी हज़ार एक सौ उनहत्तर रिपोर्ट हुए हैं। सऊदी अरब में कोरोना वायरस से अब तक कुल अमवात दो हज़ार आठ सौ पचास रिपोर्ट हुई हैं, जबकि ममलिकत में इसके मरीजों की तादाद दो लाख चौहत्तर हज़ार तीन सौ तक जा पहुँची है। सऊदी अरब में मस्जिदुल हराम, मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम समेत मुख्तलिफ मसाजिद में नमाज ईद के रूह परवर इज्तिमाआत हुए, जिनमें हाजियों समेत लोगों की बड़ी तादाद ने नमाज ईद अदा की। इस हवाले से मजीद जानते हैं। सऊदी अरब, खलीजी ममालिक, तुर्की, अमेरिका और यूरोप के कई ममालिक में ईद उल अज़हा मजहबी जोश व खरोश के साथ मनाई जा रही है। इस बार कोरोना वायरस के सबब समाजी फासले और एहतियाती तदाबीर पर अमल दरामद भी यकीनी बनाया जा रहा है। सऊदी अरब में मस्जिदुल हराम, मस्जिद नबवी समेत मुख्तलिफ मसाजिद में नमाज ईद के रूह परवर इज्तिमाआत हुए, जिनमें हाजियों समेत लोगों की बड़ी तादाद ने नमाज ईद अदा की। नमाज ईद के इज्तिमाआत के मौके पर एहतियाती तदाबीर पर मुकम्मल अमल दरामद किया गया। इस मौके पर इस्लाम की सरबुलंदी, उम्मत मुस्लिमा की सलामती और तरक्की के लिए खुसूसी दुआएं की गईं। तुर्की में इस्तांबुल में छियासी बरस बाद आया सोफिया मस्जिद में नमाज ईद अदा की गई। आया सोफिया मस्जिद में नमाज ईद में कोरोना वायरस के सबब समाजी फासले को यकीनी बनाया गया। मुत्तहिदा अरब अमारात में ईद उल अज़हा के मौके पर कोरोना वायरस के फैलाव के खदशे के पेश नज़र सख्त इकदाम किए गए हैं। हुकूमत ने नमाज ईद के इज्तिमाआत के बजाय घरों पर नमाज अदा करने की हिदायत जारी की है, जबकि कुर्बानी बल्दिया की जानिब से मखसूस मज़बह खानों में की जाएगी। इंडोनेशिया में भी ईद उल अज़हा की नमाज की अदायगी में कोरोना वायरस के सबब समाजी फासले को यकीनी बनाया गया। नमाजियों ने मास्क पहनकर नमाज ईद अदा की। अफगानिस्तान, मिस्र, कुवैत, उर्दन, बहरीन, कतर, ईरान, मिस्र और मलेशिया में भी आज ईद उल अज़हा मनाई जा रही है। TAG TV के पाकिस्तान स्टूडियो से फ़िलहाल इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए TAG TV.
Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV. Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.